Samvaad365 की चुनावी यात्रा लगातार जारी है। इस वक्त हम रुद्रप्रयाग विधानसभा में हैं और रुद्रप्रयाग विधानसभा में पूर्व कैबिनेट मंत्री और रुद्रप्रयाग विधानसभा से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे मातबर सिंह कंडारी जी इस वक्त हमारे साथ हैं। कंडारी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका संवाद365 में।
धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल ये कि आप लंबे समय तक कैबिनेट मंत्री रहे, रुद्रप्रयाग विधानसभा से विधायक रहे, इस बार आप निर्दलीय चुनाव मैदान में उतरे हैं, चुनाव चिन्ह अंगूठी है, तो एक बैनर को अगर हटा दिया जाए जिसमें हाथ और फूल रहता है, तो अंगूठी को लेकर के किस तरह से जनता के बीच में जा रहे हैं और जनता क्या कह रही है?
देखिए, मैं जब दिल्ली में टिकट लेके लेने के गया, मुझे बोला गया कंडारी जी आपका टिकट फाइनल है, आपको मिलेगा, आप जो है आप ही जीत सकते हैं वहाँ पर और नहीं जीत सकते हैं। मैंने कहा बहुत शुक्रिया। उसके बाद जब मैंने देखा तो प्रदीप थपलियाल जी को टिकट दे दिया गया। अच्छा, अच्छी बात है, युवा हैं, सब कुछ हैं, मगर मैं ये कहना चाहता हूँ उन्होंने तीन साल ब्लॉक प्रमुख रहे, उन्होंने क्या किया है? कुछ नहीं किया। अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप मुझे पूछेंगे कि मैं निर्दलीय प्रत्याशी क्यों बना। मैं अपना सामान लेने के लिए काली कमली धर्मशाला में रहता हूँ। मैं, मैं तो साधारण व्यक्ति हूँ, लोग तो आलीशान के बिल्डिंग में, अ, होटल में ठहरते, मेरा लड़का भी ठहरता है, माफ़ कीजिएगा, राजीव कंडारी भी आलीशान होटल में ठहरता, मगर मैंने कभी आलीशान होटल में नहीं ठहरा, मैं काली कमली धर्मशाला में ठहरा। अपना सामान यहाँ से ले जा रहा था, मुझ झिरमोली में जो कि रुद्रप्रयाग के पास में है, जब मेरी गाड़ी देखी उन्होंने कहा कंडारी जी यहाँ पर बैठक है और क्या कहते हैं आपको उस बैठक में आना है। मैंने कहा चलिए। वहाँ पे गया तो सभी कांग्रेस जनों ने, चाहे गजेंद्र पंवार जी हों, चाहे लक्ष्मी राणा जी हों, चाहे अंकुर रौथाण जी हों और चाहे रणवीर सिंह गोसाई जी हों, इन सब जसपाल लाल जो ब्लॉक प्रमुख रहे हैं और कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष रहे हैं, अर्थात बड़ी संख्या में कांग्रेसियों ने कहा कंडारी जी आपको निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में हम चुनाव लड़ाना चाहते हैं। तो जनता के आग्रह को मैंने तो अब दिल से स्वीकार नहीं किया, मगर जनता ने कहा आपको लड़ना है, तो मैंने कहा मैं चुनाव लड़ूंगा। जनता के आग्रह पर मैं लड़ा। और आ, मेरा ये कहना है कि कांग्रेस, कांग्रेस ने टिकटों को बेचा है। इस टिकट की बोली जो थी डेढ़ करोड़ थी, मेरे पास तो पैसा था नहीं, मैं पैसा दे नहीं सकता और न मैं देना चाहता हूँ, न मैं रिश्वत खाता हूँ, न रिश्वत देता हूँ। मैं मैं तो जनता का सेवक हूँ, नमक रोटी खाता हूँ। डेढ़ करोड़ रुपए मैं कहाँ से लाऊंगा? तो मेरा कहना है कि आ,
आपने आपने कहा कि आपको जनता ने कहा और आपके जो समर्थक थे उन्होंने कहा कि चुनाव लड़िए, तो आप चुनाव लड़ रहे हैं। एक बड़ा सवाल ये भी है कि कांग्रेस और बीजेपी के अलावा रुद्रप्रयाग विधानसभा में लोगों का कहना है कि मुकाबला त्रिकोणीय है आपके आने से, किस तरीके से इस मुकाबले को देखते हैं बीजेपी और कांग्रेस के?
<laughs> हाथ ने कुछ नहीं किया, हिंदू मुस्लिम को आपस में बंटवाया और बीजेपी ने महंगाई बढ़ा दी, बेरोजगारी फैल गई, भ्रष्टाचार फैल गया। जो प्रवासी भाई हमारे देश विदेश में नौकरी करते थे और मनी करके अपने परिवार का पालन पोषण करते थे, केंद्र सरकार ने और उत्तराखंड सरकार ने उन बेरोजगार प्रवासी भाइयों को रोजगार देने में सफलता प्राप्त नहीं की है, अर्थात गुमराह किया। मुख्यमंत्री ने कहा 25 लाख का हम ऋण देंगे और साढ़े छः लाख हम सब्सिडी देंगे। मैंने कहा साढ़े छब्बीस बस पच्चीस लाख मत दीजिए, केवल छः लाख सब्सिडी दीजिए ताकि वो उसको चला सके। 25 लाख लेंगे तो 25 के 50 लाख हो जाएंगे और फिर वे बेचारे ऋण में डूब जाएंगे। तो इसलिए बीजेपी ने भी काम नहीं किया, कांग्रेस ने भी काम नहीं किया। जनता हताश और निराश है और जनता ने मातबर सिंह कंडारी को जिताने का संकल्प लिया। और मैं जहाँ भी जा रहा हूँ तो जनता बोल रहे हैं कंडारी जी हम आपके साथ हैं। जनता बोलती है।
जी। आ, एक सवाल ये है कि यहाँ पर जो मौजूदा विधायक है बीजेपी से रहे 2017 में, सरकार भी रही सत्तावन विधायकों की और केंद्र में भी सरकार थी, कहा गया कि डबल इंजन का फायदा होगा। उनका कहना यह है, जब इंटरव्यू मैंने उनका किया था कुछ समय पहले, उनका कहना यह है कि रुद्रप्रयाग विधानसभा में उनके द्वारा कई काम किए गए हैं, ढाई सौ किलोमीटर के करीबन सड़कें बनाई गई हैं, स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी काम किया गया है।
जो सड़कें बनी वो मातबर सिंह कंडारी ने स्वीकृत कर रखी हैं, माफ़ कीजिएगा, एक भी नई सड़क नहीं बनाई। जो सड़कें मैंने स्वीकृत कर रखी थी, वित्तीय स्वीकृति मिली हुई थी, शासन आदेश हो रखा था, उन्हीं को विभाग ने चालू किया। वे तो उनको भी नहीं बनना देना चाह रहे थे क्योंकि मातबर सिंह कंडारी ने किया ना। एक उदाहरण देना चाहता हूँ, मैंने लस्तर बायाम नहर को बनाने का संकल्प लिया, तीन करोड़ के पाइप वहाँ पे पड़े हुए हैं, तो दोनों विधायकों ने उन पाइपों को बिछाने का प्रयास नहीं किया, वो ऐसे पड़े हुए हैं, नहीं करना चाहते हैं ना। उसका यश किसको जाएगा? मातबर सिंह कंडारी को जाएगा। ऐसे भेदभाव।
जनता के साथ नहीं करना चाहिए। दोनों विधायकों ने, चाहे 2012 में हो और चाहे 2017 में हो, दोनों विधायकों ने जनता को गुमराह किया। रहा सवाल यही जाखाल में जनता ने बोला, जब विधायक जी आए तो जनता ने बोला भी तुमने किया क्या बताओ, जवाब नहीं दे सके और बोलना बंद कर दिया और सीधा निकल गए। तो मेरा कहना है, हमें तो नहीं बोला किसी ने कि तुम वापस जाओ। आज मुझे जो है बोल रहे हैं जन आ, हमारे क्षेत्र के लोग बोल रहे कंडारी जी तुम हिम्मत वो करो, हम तुम्हारे साथ में हैं।
मौजूदा विधायक जो यहाँ के हैं उनका कहना यह कि कंडारी जी लंबे समय तक कैबिनेट मंत्री रहे, विधायक भी रहे, प्रमुख भी रहे, कैबिनेट मंत्री भी रहे, लेकिन कैबिनेट मंत्री के हिसाब से जो काम करवाने चाहिए थे उन्हें, वो काम रुद्रप्रयाग विधानसभा में नहीं करा पाए।
देखिए, आप भी यहाँ के हैं, जखोली में पॉलिटेक्निक खोला, जखोली में महाविद्यालय खोला मातबर सिंह कंडारी ने, और लस्या में मैंने जो चिरबटिया में आईटीआई खोला है। अब अगस्तमुनि ब्लॉक है, मैंने रुद्रप्रयाग में महाविद्यालय खोला और रतूड़ा में मैंने पॉलिटेक्निक खोला और आईटीआई भी मैंने रेंतोली में किया। अर्थात ये काम किए हैं ना, अस्पतालों की बिल्डिंग बनाई, सड़कों का जाल बिछाया, पानी की योजनाएँ बनाई। ये लस्तर का पानी मैंने पूर्वी चाका पहुंचाया। बोलो कहाँ लस्तर, कहाँ गिठाना बधानी और कहाँ पूर्वी चाका अगस्त मुनि के पास में, तो वहाँ का पानी मैंने अगस्त मुनि चा पूर्वी चाका में पहुँचाया। अर्थात पीने के पानी की समस्या मैंने हल की है। यहाँ पर सड़कों का मैंने जाल बिछाया है, यहाँ पर महाविद्यालय खोले, यहाँ पर पॉलिटेक्निक खोले, यहाँ पर मैंने आईटीआई खोले, यहाँ पर मैंने इंटर कॉलेज खोले, यहाँ पर मैंने हाई स्कूल खोले, यहाँ पर मैंने जूनियर हाई स्कूल खोले, यहाँ पर मैंने कई बेसिक पाठशाला खोला। आज जनता मेरे आ, मेरे को सम्मान देती है। मैंने इस क्षेत्र का चहुमुखी विकास किया है, जनता के साथ धोखा नहीं किया। और 35 वर्ष के कार्यकाल में जनता की सेवा की मैंने 35 वर्ष तक, एक पैसे का आरोप मेरे ऊपर नहीं है। ये दामन बिल्कुल साफ है। और यहाँ तो ये है जो बनना चाहते हैं अभी बने नहीं हैं, गलेदारी और ठेकेदारी कर रहे हैं, ठेके भी अपने आप कर रहे हैं। ठेकेदार को करना चाहिए ना जो ठेकेदार है। मैं ठेकेदार बन जाऊंगा तो विधायक मैं किस किस का करूँ। जो मैं पूरा बात करता हूँ कि यहाँ पर जो प्रत्याशी हैं उनमें से कोई ठेकेदार हैं, कोई जो है अपनी मशीनें चलाते हैं, कोई अपने डंफर चलाते हैं, और हमारे भाई ठेकेदार बेरोज़गार हो गए हैं। और मेरा संकल्प है।
कि मैं यहाँ के प्रवासी भाइयों के दुख दर्द को दूर करूँगा। एक, महिलाओं का जो पीठ में बोझ ढोने वाला काम है, इसको मैं ख़त्म करूँगा। दो, मुझे प्रश्न पूछेंगे कि महिलाएँ यदि पीठ में बोझ नहीं ढोएँगे तो आप क्या करेंगे? मैंने कहा नीटिंग का काम करेंगे, वीविंग का काम करेंगे, कटिंग का काम करेंगे, टेलरिंग का काम करेंगे, पेंटिंग का काम करेंगे। हल्का फुल्का काम करना चाहिए ना, घोड़े खच्चर की तरह हमको काम नहीं करना है। और हल्का फुल्का काम कर स्वरोजगार का पालन करना है, ये मौन पालन करना चाहिए हमको, अंगूरा खरगोश पालना चाहिए, ऑस्ट्रेलियन भेड़ को पालना चाहिए हमको, इससे हमारा जीवन आसानी से और सरलता के साथ जी सके हम।
प्रचार प्रसार आपका लगातार जारी है। वोटिंग में कुछ ही दिनों का समय बचा है, उम्र भी आपकी काफ़ी ज़्यादा हो गई, दो तीन दिनों से बर्फबारी भी हुई है, तो मौसम का प्रचार प्रसार पर कोई जनसंपर्क पर कोई असर पड़ रहा है?
देखिए, बहुत सारे प्रत्याशी तो घर में बैठे हुए हैं, मगर मैं बर्फ़ में भी और बारिश में भी प्रचार प्रसार कर रहा हूँ। आप देख रहे हैं, पैदल चल रहा हूँ, गांव-गांव तक जा रहा हूँ और क्या कहते हैं, जनता से संपर्क कर रहा हूँ। और अन्य प्रत्याशी क्या कर रहे हैं, यहीं पर अभी ये गांव है बांसिल, पूछ लेना, वो एक प्रत्याशी ने रुपए की गट्ठी उसको दे दी और तब जाके वहाँ के गांव वाले बोल रहे हैं, कंडारी जी पैसा मत बांटना, हम हम तुम्हारे साथ हैं। मैंने कहा क्या हो गया कि एक प्रत्याशी आया और किसी ठेकेदार दुकानदार से सौदा कर गया। उन्होंने कहा दो वोट मिलेंगे उसके और कुछ नहीं मिलेगा, अगर ठेकेदार किसी को पैसा दोगे हम वोट नहीं देंगे कंडारी जी, हमको बिना पैसे के हम आपको वोट देंगे।
दस मार्च को नतीजे आ जाएंगे, नतीजे क्या देख रहे हैं आप? आखिरी सवाल।
देखिए, कांग्रेस में गृह युद्ध है, आप देखिए रहे हैं, हरीश रावत की बेकदरी हो रही है और नहीं होनी चाहिए थी मगर हो रही है, और बीजेपी में भी जंग है। तो अब क्या है, निर्दलियों की सरकार बनेगी। मैं कहता हूं निर्दलीय ही भी मुख्यमंत्री बनेगा उत्तराखंड का। न कांग्रेस बन पाए बना पाएगी सरकार और न बीजेपी बना पाएगी। निर्दलियों का राज होगा और यहाँ पर उत्तराखंड का चौमुखी विकास होगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो ये थे पूर्व कैबिनेट मंत्री मातबर सिंह कंडारी, जो कि दावा कर रहे हैं कि उनकी जीत होगी। रुद्रप्रयाग विधानसभा से इस बार निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। लंबे समय तक यहाँ के विधायक भी रहे और मंत्री भी रहे कैबिनेट में, नेता प्रतिपक्ष भी रहे, कई तरह की जिम्मेदारियां संभाली और इस बार अंगूठी चुनाव निशान के साथ मैदान में कूदे हैं। कह रहे हैं कि उनकी जीत होगी और ये भी कह रहे हैं कि उत्तराखंड में इस बार न तो बीजेपी को और न कांग्रेस को बहुमत मिलने वाला है। इस बार की सरकार जो होगी निर्दलियों की सरकार होगी। कैमरे के पीछे राकेश गड़िया जी, मैं दिग्विजय सिंह चौहान, नमस्कार।